वरुन दवन की फिल्म स्ट्रीट डांसर होगी अब इन दो खूबसूरत सीनाओं की इंट्री बलेवुड की हिट मशीन बन चुके वरुन दवन के पास इस वक्त कई फिल्मे है वरुन इन दिनों बैक टू बैक अपनी आने वाली फिल्मों में लगे हुए है बता दें कि अब वरुन दर्मा प्रडक्शन तले बन रही का लंक और रंभुमी जैसी फिल्मों में नजर आने वाले है इसके अलावा वरुन की मचवेटेड डांस फिल्म ABCDT की चर्चा पिछले साल से ही हो रही है रेमो डिसुजा द्वारा निर्देशित इस फिल्म में पहले कट्रीना के फिवरुन के अपोजिट नजर आने वाली थी लेकिन कट्रीना ने इस फिल्म को टाटा बया बया बोल दिया इस फिल्म को लेकर अब एक बड़ी खबर सामने आई है कि इस फिल्म का टाइटल स्ट्रीट डांसर रखने का फैसला लिया जा चुका है वहीं फिल्म की हीरोईं की बात की जाए तो अब एक नहीं दो-दो हीरोईं नजर आने वाली है इसके लिए श्रद्धा कपूर और नोरा फते ही को साइन किया गया है खबर है कि जल्द ही दोनों फिल्म की टीम को जोईन करने वाली है इससे पहले भी वरुन दवन और श्रद्धा कपूर की जोड़ी एक साथ परदे पर नजर आ चुकी है पहले पार्ट A B C D में भी वरुन के अपोजेट नजर आ चुकी है खबर है कि श्रद्धा इस फिल्म में एक भारतिय दांसर के रोल में नजर आएगी तो वही नोरा फिल्म में इंटरनेशनल दांसर के रोल में नजर आएगी खबर के मताबिक वरुन जल्द ही फिल्म की शूटिंग शुरू करने जा रहे है रिपोर्ट के मताबिक फिल्म का पहला शे ड्यूल 22 जनवरी से पंजाब के अमरित सर में शूट किया जाएगा बाद में फिल्म की टीम UK जाएगी फरवरी के पहले हफते में ABCD 3 UK में होगी इसके बाद फिल्म का एक बड़ा हिस्सा लंदन में शूट किया जाएगा और ये शूटिंग अप्रियल के तीसरे हफते तक चलेगी वही मेकर्स इसके बाद फिल्म की शूटिंग जुलाई में मुंबई में करेंगे मेकर्स फिल्म को 8 नवंबर 2019 को रिलीज करना चाहते है इस फिल्म में वरुन के साथ प्रभुदेवा, रागव जुयाल, धर्मेश एलांडे, पुनीत पाठक और शक्ती मुहन नज़राएंगी